नमस्कार दोस्तों, गोल्ड अपने पीक हाई पर पहुंच चुका है, यानी कि 50,000 को पार कर चुका है। और जैसा कि मैंने आप लोगों को तीन से तीन महीने पहले वीडियो बनाकर कहा था, जब गोल्ड की price almost thirty nine forty thousand rupees के आसपास थी, 42,000 थी आई थिंक, ठीक है। और उस समय मैंने आप लोगों को सजेस्ट किया था कि आप लोग अपना इन्वेस्टमेंट गोल्ड की तरफ बढ़ाइए, तो आप लोगों को ऑलमोस्ट इस तरह के रिटर्न देखने को मिलते। तो फाइनली दोस्तों बात ये अब आती है कि अगर आप लोग 50,000 रुपीस के पार कर चुका है गोल्ड, अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो क्या ये सही डिसीजन होगा? क्या अभी भी आप लोगों को गोल्ड में अपना इन्वेस्टमेंट जारी रखना चाहिए? तो मैं आप लोगों को कुछ डेटा बताता हूं। इस समय 35% ज्वेलरीज या फिर कह लीजिए जो फिजिकल गोल्ड्स होते हैं उनमें खरीदारी कम हुई है, ठीक है, ग्लोबली। और वहीं पे अगर आप लोग देखते हैं ईटीएफ इन्वेस्टमेंट की पूरा ग्लोबली, तो ऑलमोस्ट ये और इंक्रीज हुआ है, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं बॉम्बास्टिक तरीके से जे कर्व की तरह ये इंक्रीज हुआ है पिछले 3 से 4 महीने में। तो ओवरऑल दोस्तों ईटीएफ इन्वेस्टमेंट की वजह से गोल्ड की प्राइसेस इतनी ज्यादा आप लोगों को इंक्रीज देखने को मिल रही है। तो अगर हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की, तो आप लोग अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो जरूर करें गोल्ड में इन्वेस्टमेंट। लेकिन जो मेरी स्ट्रैटेजी है इस समय जो मैं कर रहा हूं गोल्ड के साथ, 2019 में क्या था कि 2019 में इन्वेस्टर्स को पता था कि equity is a good option than gold, क्योंकि इक्विटी काफी अच्छे रिटर्न निकाल करके दे रहा था गोल्ड से। 2019 में क्या था कि आप लोग अगर अपने पोर्टफोलियो में 5% तक गोल्ड को रखते तो that will be the best option, ठीक है। लेकिन अब 2020 की सिचुएशन को देखने के बाद अगर आप अपना गोल्ड में इन्वेस्टमेंट 10 टू 15% बढ़ाते हैं तो इसमें कोई भी बुराई नहीं है, आपका पोर्टफोलियो काफी स्टेबल रहेगा और आप लोगों को रिटर्न भी है जो वो अच्छे बन करके आएंगे। तो मैं जो कर रहा हूं दोस्तों, ये सेकंड वाली स्ट्रैटेजी अपना, जो 2019 में मेरी स्ट्रैटेजी 5% की थी, अब वही 2020 में मेरी स्ट्रैटेजी 10 टू 15% का हो गया है। यानी कि मुझे अब गोल्ड में अपना इन्वेस्टमेंट 10 टू 15% रखना है। ये उन लोगों के लिए है जो अपना इन्वेस्टमेंट काफी एग्रेसिव तरीके से करते हैं, ठीक है। क्योंकि मैं काफी एग्रेसिव इन्वेस्टर हूं, मेरा ज्यादातर इन्वेस्टमेंट इक्विटी में जाता है और अभी भी मैं प्रायोरिटी इक्विटी को ही देता हूं, शेयर मार्केट को देता हूं, ठीक है। लेकिन अगर हम गोल्ड की बात करते हैं तो इस समय की सिचुएशन को देखते हुए आप लोगों को गोल्ड से मुंह नहीं मोड़ना चाहिए कि भैया 50,000 के ऊपर चला गया, 42,000 पे था तब भी लोग यही कह रहे थे कि भैया 42,000 हो गया, अब मुझे अपना इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, अभी और गोल्ड को नीचे आने दो। तो जो लोग महीने का एक गोल मेंटेन करके चलते हैं कि भैया हमें 10% 15% इन्वेस्टमेंट करना ही है, जैसे आप लोग सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान करते हैं, जैसे आप लोग आरडी करते हैं, अपना पैसा हर महीने उसमें डालते रहते हैं, तो वही गोल रखिए अपने इन्वेस्टमेंट के साथ। आप लोग कहीं से भी पैसा निकाल करके बल्क में मत डालिए। बल्क में आप लोग डालेंगे तो आप लोग यहाँ पे परेशान हो सकते हैं, क्योंकि देखिए मार्केट काफी ज्यादा वॉलेटाइल है। अगर मार्केट में you know काफी अच्छी ग्रोथ आ जाती है तो ईटीएफ्स की डिमांड कम होने लगी, लोग ईटीएफ से हट करके थोड़ा सा इक्विटी की तरफ मूव करने लगेंगे, तो वहां पे आप लोगों की प्राइसेस काफी शार्प डाउन हो जाएंगी, एक दिन में दो दो हजार रुपए कम हो सकती हैं, तो वहां पे आप लोग काफी ज्यादा पैनिक हो सकते हैं। तो इसलिए आप लोग क्या कीजिए कि आप लोग अपनी एफडीज को मत तोड़वाइए, अपने इक्विटी को छेड़छाड़ मत कीजिए, उसमें भले ही पोर्टफोलियो में चेंज करिए, इक्विटी के दूसरे शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कीजिए, लेकिन गोल्ड में आप लोग बल्क पैसा मत डालिए, क्योंकि गोल्ड में इस तरह की सिचुएशन आप लोग के साथ आ सकती है, पैनिक हो सकते हैं, फिर आप सोचेंगे gold price अब ऊपर नहीं जाएगी तो आप लोग वहां से पैसा निकाल सकते हैं, तो पैनिक होकर के कोई भी डिसीजन लिया जा सकता है। तो इस तरह की सिचुएशन से बचने के लिए गोल्ड में आप लोग हर महीने जैसे कि एक लाख रुपए आप लोग के पास आ रहा है तो दस से पंद्रह हजार रुपए अपना इन्वेस्टमेंट उसमें करते रहिए ईटीएफ के माध्यम से। बाकी अगर आप लोग इस पीक सिचुएशन की बात करते हैं तो मैं आप लोगों को अभी भी सजेस्ट करता हूं कि गोल्ड में अपना इन्वेस्टमेंट कीजिए। जब दिवाली का और आने वाले सीजन में, जब शादी ब्याह का सीजन आने वाला है, अब क्योंकि लॉकडाउन अब लगभग खुल ही चुका है तो शादियां भी भरपूर अच्छे तरीके से होंगी, तो दिखावे में लोग गोल्ड को भी खरीदेंगे, तो वहां भी गोल्ड की जो फिजिकल डिमांड है वो भी बढ़ेगी। और मैं कहता हूं दोस्तों कि आप लोगों को गोल्ड में कभी भी बल्क पैसा नहीं डालना चाहिए, चाहे आप लोग कभी भी इन्वेस्टमेंट करें, चाहे गोल्ड की प्राइस कितना भी कम हो, बल्क में अपना पैसा गोल्ड में कभी मत डालिए। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं इस तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आ सकेंगे। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।